Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम जिस प्लांट के taxonomic character को समझने वाले हैं और जिस फ्लावर का dissection करने वाले हैं वो प्लांट है, आप देख सकते हैं dhaniya का प्लांट, ठीक है, जिसका साइंटिफिक नेम है Coriandrum sativum. और ये जो प्लांट है वो बिलोंग करता है फैमिली umbelliferae, या इस umbelliferae फैमिली को हम apiaceaefamily के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए फटाफट से इसका क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। तो क्लासिफिकेशन में बात करें किंगडम की तो बिलोंग करता है प्लांटी से, क्लास है इसका डाइकोटिलेडोनी, सब क्लास है पॉलीपिटेली, सीरीज है कैलिसीफ्लोरी, ऑर्डर है अम्बेलेल्स, फैमिली है umbelliferae या apiaceae, एंड इसका जो जीनस एंड स्पीसीज है वो है Coriandrum sativum. Genus is Coriandrum, species is sativum. Genus and species का नेम लिखते समय हम किन, हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब बढ़ते हैं आगे। हम स्टेम की बात करें तो Coriandrum sativum का जो स्टेम होता है वो हर्बेसियस होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टेम का कलर जो है वो ग्रीन है, तो स्टेम हमारा हर्बेसियस होता है। एरियल होता है, इरेक्ट होता है। आप देख सकते हैं हमारा स्टेम इरेक्ट सीधा खड़ा रहता है और स्टेम हमारा एंगुलर होता है, ब्रांच्ड होता है, सॉलिड होता है, यानी कि अगर इसको हम थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो हमारा स्टेम कैसा है, ईजिली प्रेस नहीं हो रहा है, तो हमारा जो स्टेम होता है वो सॉलिड होता है। और ग्लैब्रस होता है, यानी कि हमारा स्टेम जो होता है वो चिकना होता है, उसमें किसी भी प्रकार के कोई भी हेयर प्रेजेंट नहीं होते हैं। नोट्स जो होते हैं वो बहुत ही प्रोमिनेंट होते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नोट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट है, यानी कि बहुत ईजिली नोट्स हमें दिख जाते हैं। तो आप देख सकते हैं नोट्स यहाँ बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एक नोट है, ये एक नोट है, देन उसके बाद ये एक नोट है। नोट यहाँ पे ईजिली यहाँ पे दिख जा रहे हैं, तो इसलिए बोल रहे हैं कि जो नोट्स हैं वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं, ठीक है। एरोमेटिक स्मेल प्रेजेंट होती है यहाँ पे स्टेम में, एरोमेटिक स्मेल प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो स्टेम में हमने क्या पढ़ा, हमारा स्टेम हर्बेसियस है, एरियल है, इरेक्ट है, एंगुलर है, ब्रांचिंग भी प्रेजेंट है इसमें, और सॉलिड होता है, ग्लैबरस होता है। और उसके अलावा नोट्स बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होते हैं, एरोमेटिक स्मेल प्रेजेंट होती है। ये हो गया स्टेम के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं लीफ के बारे में। तो यहाँ पे जो लीफ होती है वो कॉलाइन एंड रैमल होती है। लीफ जो होती है वो मेन स्टेम में ग्रो करने के साथ साथ जो लेटरल ब्रांचेस होती हैं उसमें भी लीफ ग्रो करती है। तो लीफ यहाँ पे कॉलाइन एंड रैमल होती है। लीफ यहाँ पे अल्टरनेट पे अरेंज होती है। अल्टरनेट पे अरेंज होने का मतलब एक नोट पे एक ही लीफ प्रेजेंट होती है। तो लीफ यहाँ पे कैसी होती है, अल्टरनेट होती है। इट मीन्स दैट एक नोट पे केवल एक ही लीफ प्रेजेंट होती है। अब आप यहाँ पे बहुत ध्यान से देखिएगा कि जो लीफ बेस होता है वो भी कैसा होता है, सीथिंग टाइप लीफ बेस होता है। आप ये देख सकते हैं ये लीफ है और इसका जो बेस है वो कैसा है, sheathing type leaf base present होता है। तो लीफ कॉलाइन एंड रैमल होती है, अल्टरनेट पे अरेंज होती है, एक स्टिपुलेट होती है, यानी कि स्टिपुल यहाँ पे एबसेंट होता है। लीफ यहाँ पे कंपाउंड एंड डीकम्पाउंड होती है, पेटियोलेट होती है और जो लीफ बेस होता है वो सीथिंग होता है। पिन्नी जो होते हैं वो नैरो होते हैं, ठीक है, इंटायर होता है, इसकी जो मार्जिन होती है वो इंटायर होती है। एपेक्स यहाँ पे एक्यूट देखने को मिलता है और यहाँ पे भी हमें यूनिकॉस्टेट रेटिकुलेट वेनेशन ही देखने को मिलता है। उसके अलावा बात करें तो यहाँ पे लीफ में भी हमें एरोमेटिक स्मेल देखने को मिलती है। Coriandrum sativum का इन्फ्लोरेसेंस, तो यहाँ पे इन्फ्लोरेसेंस होता है compound umbel that consisting of many umbellules. तो यहाँ पे देखें कि कंपाउंड एम्बेल और सिंपल एम्बेल में डिफरेंस क्या होता है। तो कहते हैं सिंगल फ्लावर, यहाँ पे एक सिंगल फ्लावर प्रेजेंट है, लेकिन कंपाउंड एम्बेल में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्फ्लोरेसेंस जो है वो ब्रांच्ड इन्फ्लोरेसेंस में ब्रांचिंग हो जाती है, लेकिन सिंपल एम्बेल में यहाँ पे एक सिंगल फ्लावर रहता है। अब हम यहाँ पढ़ेंगे Coriandrum sativum का फ्लावर। तो यहाँ पे हमारे Coriandrum sativum का जो फ्लावर है वो बहुत ही यूनिक टाइप का फ्लावर है। तो चलो पढ़ के देखते हैं कि हमारे Coriandrum sativum में ऐसी क्या खास बात है। तो जो फ्लावर होता है वो ब्रैक्टिएट होता है। हमारा फ्लावर यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत छोटा है, मैं इमेज लगा दूँगी तो मैं क्लियरली आपको इसमें से dissection करके नहीं दिखा सकती हूँ, सिर्फ मैं आपको यहाँ पे ऐसे थ्योरेटिकल वे में बताऊँगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो फ्लावर होता है वो ब्रैक्टिएट होता है, पेडिसिलेट होता है, यानी कि फ्लावर में हमारे पेडिसिल प्रेजेंट होती है, कंप्लीट फ्लावर होता है, यानी कि जो इंपॉर्टेंट फोर वर्ल्स होती हैं कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम, गाइनोसियम, वो प्रेजेंट होती हैं। यहाँ पे जो फ्लावर होता है, अब इंपॉर्टेंट बात जो मैंने आपको बोली थी ना कि हमारा फ्लावर बहुत खास होता है, तो वो ये बात है। सेंट्रल फ्लावर्स जो होते हैं वो एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री के होते हैं, बट जो पेरिफेरल फ्लावर्स होते हैं वो जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री के होते हैं, यानी कि एक इन्फ्लोरेसेंस में हमें यहाँ पे जो फ्लावर देखने को मिल रहे हैं, जो सेंटर में जो फ्लावर हैं वो सारे के सारे एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री के हैं, ठीक है, एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री के हैं। वहीं जो फ्लावर हमें पेरिफेरल में दिख रहे हैं वो सारे के सारे जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री के हैं, यानी कि एक ही इन्फ्लोरेसेंस में मिलने वाले फ्लावर की दो दो सिमेट्री, एक है एक्टिनोमॉर्फिक, दूसरी है जाइगोमॉर्फिक। और जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री इसलिए हो जाती है क्योंकि वहाँ पे पेटल का साइज़ अनइक्वल हो जाता है। फ्लावर हमारा हर्माफ्रोडाइट है, हर्माफ्रोडाइट यानी कि male and female sex organ are present in the same flower, यानी कि androecium and gynoecium same flower में प्रेजेंट है। पेंटामेरस फ्लावर है, यानी कि पेटल होंगे, फाइव सेपल होंगे, है ना, फाइव स्टेमन होंगे, तो यहाँ पे जो फ्लावर है वो पेंटामेरस फ्लावर है। एपीगाइनस कंडीशन होती है यहाँ पे ओवरी की, एंड जो यहाँ पे फ्लावर होता है वो साइक्लिक कंडीशन का होता है। अब हम यहाँ पढ़ेंगे Coriandrum sativum का कैलिक्स एंड कोरोला। तो यहाँ पे कैलिक्स की बात करें तो कैलिक्स में यहाँ पे सेपल फाइव होते हैं, पॉलीसेपलस कंडीशन में होती है, यानी कि जो सेपल्स होते हैं वो सारे के सारे फ्री होते हैं। और यहाँ पे हमें वेलवेट एस्टिवेशन देखने को मिलता है। यहाँ पे हमारे जो कैलिक्स होते हैं, यानी कि यहाँ पे जो सेपल्स होते हैं वो परसिस्टेंट होते हैं, परसिस्टेंट होते हैं यानी कि जो सेपल होते हैं वो फ्लावर में लंबे समय तक लगे रहते हैं। कोरोला की बात करें तो यहाँ पे कोरोला भी, कोरोला में भी पेटल्स फाइव होते हैं। पॉलीपेटलस कंडीशन होती है, यानी कि पेटल्स आपस में फ्री होती हैं। वेलवेट एस्टिवेशन यहाँ पे जैसे हमारे कैलिक्स में हमने देखा कि वेलवेट एस्टिवेशन प्रेजेंट था, same aestivation is present in the corolla. Each petal is bilobed, petal हमारी बाइलोब्ड होती है। इन सेंट्रल फ्लावर हमने पढ़ा था कि सेंट्रल फ्लावर में एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री होती है।
The lobes of all petal are equal. तो जो सेंट्रल फ्लावर में एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री होती है, क्योंकि वहाँ पे जो पेटल के जो लोब होते हैं सारे के सारे इक्वल होते हैं। But in in case of peripheral flower, peripheral flower में हमने पढ़ा था कि यहाँ जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री होती है। तो यहाँ पे क्या होता है कि one anterior petal has two large equally developed lobes lobe. जो एंटीरियर पेटल होती है उसमें दो लार्ज इक्वली डेवलप्ड लोब होती हैं और जो टू लेटरल पेटल होती हैं उसमें एक बिगर और एक स्मॉलर लोब होता है, ठीक है। और बाकी के जो दो पेटल होती हैं वो इक्वल साइज़ के, उसमें इक्वल साइज़ के लोब प्रेजेंट होते हैं। तो हमने देखें कि हम यहाँ पे कितनी पेटल पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो एक एंटीरियर पेटल पढ़ रहे हैं, ठीक है, एंटीरियर पेटल। तो एंटीरियर पेटल में हमने पढ़ा था कि यहाँ पे, यहाँ पे हमने पढ़ा कि यहाँ पे two large equal lobes, okay. फिर हमने पढ़ा टू, वन एंटीरियर पेटल पढ़ा, फिर हमने पढ़ा two lateral, two lateral petal. तो यहाँ पे हमने देखा लेटरल पेटल में वन बिगर, वन क्या थी, बिगर थी, and one smaller, one bigger and one smaller lobe, ठीक है। And the rest two petal, जो और जो बची हुई जो दो पेटल थी उसमें क्या था, टू इक्वल स्मॉल लोब, ठीक है। तो जो पेरिफेरल फ्लावर होते हैं जिसमें हमें जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री देखने को मिलती है, वहाँ भी फाइव पेटल होते हैं। एक एंटीरियर पेटल जो होता है उसमें दो लार्ज इक्वल लोब प्रेजेंट होते हैं, दो लेटरल पेटल जो होती हैं उसमें हमें एक बिगर और एक स्मॉल लोब देखने को मिलते हैं, और दो जो पेटल होती हैं, बची हुई जो दो पेटल होती हैं उसमें हमें दो इक्वल स्मॉल लोब देखने को मिलते हैं। तो ये है कोरोला ऑफ Coriandrum sativum. अब पढ़ेंगे यहाँ पे एंड्रोसियम, गाइनोसियम एंड फ्रूट के बारे में। तो एंड्रोसियम की बात करें तो यहाँ पे स्टेमन फाइव होते हैं, पॉलीएंड्रस कंडीशन होती है, यानी कि जो स्टेमन होते हैं वो आपस में फ्री होते हैं। फिलामेंट यहाँ पे लॉन्ग होता है एंड सिलेंडर होता है। यहाँ पे जो स्टेमन में जो एंथर होता है वो डाइथिकस एंथर होता है, डॉर्सीफिक्स कंडीशन में स्टेमन होते हैं और इंट्रोज होते हैं। गाइनोसियम की बात करें तो गाइनोसियम बाइकार्पलरी होते हैं, यानी कि टू कार्पल प्रेजेंट होते हैं, सिन कार्पस कंडीशन में होता है। ओवरी यहाँ पे इंफीरियर होती है, bilocular with one pendulous ovule in each locule. Placentation यहाँ पे एक्साइल होता है। स्टाइल यहाँ पे टू स्टाइल होती हैं, स्टिग्मा भी यहाँ पे दो होते हैं, कैपिटेट होते हैं। This called the stylopodium is present below the style. Fruit की बात करें तो यहाँ पे फ्रूट क्रीमोकार्प होता है और स्प्लिट होने पे ये दो मेरिकार्प बनाता है। अब हम यहाँ पढ़ेंगे Coriandrum sativum का फ्लोरल फार्मूला। जैसा कि हमने पढ़ा था कि हमारे Coriandrum sativum में जो फ्लावर होता है वो दो टाइप के फ्लावर प्रेजेंट होते हैं, एक होता है सेंट्रल फ्लावर और दूसरा होता है पेरिफेरल फ्लावर। हमने पढ़ा था कि सेंट्रल फ्लावर में हमें एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री मिल, देखने को मिलती है और पेरिफेरल, पेरिफेरल फ्लावर में हमें जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री देखने को मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि यहाँ पे जो पेटल्स होते हैं उनका अनइक्वल साइज होता है। तो सेंट्रल फ्लावर का अगर फ्लो, सेंट्रल फ्लावर का अगर हम फ्लोरल फार्मूला देखें तो ये।
ब्रैक्टिएट होता है, एक्टिनोमॉर्फिक होता है, हर्माफ्रोडाइट होता है। यहाँ पे कैलिक्स में, कैलिक्स में सेपल फाइव होते हैं, कोरोला में पेटल्स फाइव होते हैं, एंड्रोसियम में स्टेमन फाइव होते हैं, एंड गाइनोसियम यहाँ पे बाइकार्पेलरी गाइनोसियम होता है, इन्फीरियर ओवरी होती है। पेरिफेरल फ्लावर की बात करें तो ये ब्रैक्टिएट होता है, जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री होती है, हर्माफ्रोडाइट हमारा फ्लावर होता है। यहाँ पे कैलिक्स में सेपल फाइव प्रेजेंट होते हैं, कोरोला में पेटल्स फाइव प्रेजेंट होते हैं, एंड्रोसियम में फाइव स्टेमन प्रेजेंट होते हैं और गाइनोसियम यहाँ पे होता है बाइकार्पेलरी और ओवरी यहाँ इन्फीरियर होती है। तो ये था, आ, ये सब कंप्लीट हो गया यहाँ पे। तो ये था taxonomic character of Coriandrum sativum. तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।